Maharashtra के 10 से ज़्यादा जिलों में bird flu की पुष्टि हो गई है, जिसके बाद से हज़ार से ज़्यादा मुर्गियों की मौत अब तक सामने आई है। ऐसे में जो जितने किसान हैं, जो दुकानदार हैं, जिनकी मुर्गी और अंडे की दुकान है, उन्हें लगातार नुकसान हो रहा है। चाहे मैं बात करूं मुर्गियों की जो फार्म वाले हैं उनकी, क्योंकि उनकी अब डिमांड और सप्लाई में सबसे ज़्यादा कमी आ गई, जिसके चलते उन्हें भारी नुकसान का सामना करना पड़ रहा है। और जो दुकानदार हैं उन्हें भी जो कीमत दो सौ रुपये होती थी, अब डेढ़ सौ से एक सौ बीस रुपये की कीमत पर बेचना पड़ रहा है। ये जो मुर्गी आप देख पा रहे हैं, इसे कड़कनाथ कहा जाता है Maharashtra में, और इस मुर्गी की कीमत तकरीबन बाजार में सात सौ से छह सौ के बीच होती है। लेकिन जिस तरह bird flu का इफेक्ट है, उसके चलते अब इसकी कीमत पाँच सौ से चार सौ रुपए तक पहुंच गई है। ये मुर्गी सबसे महंगी Maharashtra में मिलती है, इसे आयुर्वेदिक मुर्गी के तौर पर भी देखा जाता है। लेकिन जब से bird flu की पुष्टि हुई है, अफवाहों का बाजार गर्म था, तब से ही इन मुर्गियों की कीमत जो है सबसे ज़्यादा बाजार में कम हो गई है और जो दुकानदार हैं, जो किसान हैं, उन्हें सबसे ज़्यादा नुकसान हो रहा है। यहाँ पर थाने में सबसे पहला केस आया था और थाने का ये फार्म है जहाँ पर मुर्गियों का पालन हो रहा है। तो यहाँ के मालिक जो हैं मधुकर जी मेरे साथ हैं। सबसे पहला सवाल यही कि bird flu के चलते कितना ज़्यादा आपके व्यवसाय पर असर पड़ा है?
आ, उस नियर अबाउट नाइन्टी परसेंट तो इफेक्ट हो गया है, क्योंकि इसका जो रेट सात सौ रुपया था वो घटा के हम लोगों ने साढ़े पाँच सौ किया है, फिर भी कस्टमर नहीं आते।
जी। जी।
कस्टमर डर रहे हैं कि ब्ल, ब्ल, ये bird flu आया है तो ये खाना उचित नहीं होगा, तो उसके चलते हुए हमारा बहुत सारा नुकसान हो रहा है।
जी। जी, आपकी जो यहाँ पर मुर्गियाँ हैं, आपके फार्म में जो मुर्गियाँ हैं, बहुत महंगी बिकती हैं वैसे ही Maharashtra में, तो किस तरह जो जिन्होंने एडवांस बुकिंग की होगी, क्या कुछ किया होगा, दुकानदारों ने मंगाया था, उनका क्या रिएक्शन आ रहा है bird flu के बाद से?
नहीं, दुकानदारों से तो मैंने मैं नहीं करता था, क्योंकि मैं ये इंडिविजुअली बे, बेचता था। तो मेरे पास कम से कम डेढ़ सौ लोगों ने एडवांस बुकिंग किया था, जिन्होंने एक किया था, दो किया था, चार किया था, तो यानी मेरा फुल्ली बुकिंग था।
जी। जी।
लेकिन जिन जिन्होंने बुकिंग किया था उनको मैं फ़ोन कर कर के बुलाता हूँ, लेकिन आगे से आते बोलते लेकिन आते नहीं है।
अच्छा, तो जो है एडवांस बुकिंग का भी नुकसान हो रहा है because of bird flu, bird flu की वजह से सारी चीज़ें हो रही हैं।
हाँ, वही, हाँ, bird flu की वजह से ही हो रहा था। नहीं तो मेरे पास बुकिंग इतना हुआ था कि मुर्गियों से बुकिंग ज़्यादा हुआ था।
जी, तो जितनी मुर्गियां आपके पास नहीं उससे ज़्यादा बुकिंग हो गई थी।
हाँ जी।
लेकिन ये मुर्गियां बहुत महंगी होती हैं, इनका जो है पालन और देखरेख भी बहुत महंगा होता है, तो अब इस नुकसान को लेकर सरकार की तरफ से क्या कुछ आप लोगों को मदद मिल पा रही है, क्या कुछ हो रहा है?
नहीं, अभी तक तो कोई मदद नहीं मिली है। किसी ने सर्वे भी करने के लिए भी हमारे पास कोई आया नहीं है,
मतलब इन मुर्गियों की जांच के लिए भी सरकार की तरफ से कोई नहीं आया?
कोई नहीं आया है।
जी, अभी तक कोई मदद किसी तरह की
किसी किसी तरह की नहीं है। हम लोग खाली हमारा जो एक डॉक्टर मुकेश शिंदे करके वो आके देख के चले जाते हैं, लेकिन आज मेरे फार्म की जितनी भी मुर्गी है वो स्वस्थ है, ये सब बीमारी से बहुत दूर है।
जी। जी जी, लेकिन
फिर भी लोग जो दूसरी जगह पे बीमारी आई है तो लोग उससे ही डर गए हैं कि ये bird flu आया, आया करके।
जी, तो आप लोगों को नुकसान बहुत ज़्यादा हो रहा है, पहले ही लॉकडाउन में बहुत परेशानी है, अब इसके चलते भी नुकसान हो रहा है।
हाँ जी, हाँ, इसके चलते भी नुकसान हो रहा है, क्योंकि अभी जैसे पंछी बड़े हो जाते हैं तो उनका हर दिन का खाने का खर्चा भी बढ़ता है।
जी,
उनको तो हमें ज़िंदा तो रखना है।
तो वो भी कीमत अब नहीं निकल पा रही है इसके चलते।
हाँ, वो भी कीमत नहीं निकल पाई है पा रही है।
जी जी, तो जिस तरह बता रहे हैं मधुकर जी, जिनका ये फार्म है, ये जो मुर्गियां हैं बहुत महंगा इनका पालन होता है और ऐसे में bird flu की जब बात कही जा रही है तो लगातार जो रेट है मार्केट में वो भी गिरता जा रहा है, डिमांड जो होती है, डिमांड सप्लाई की जाती है वो भी गिरता जा रहा है। ऐसे में देख रेख का जो भी खर्च है वो तक नहीं निकल पा रहा और सरकार की तरफ से जिन फार्म हाउसेस की जो फार्म्स हैं वहाँ पर भी चेकअप के लिए नहीं भेजा जा रहा किसी को, तो ऐसे में सारा बोझ जो है वो मालिकों के ऊपर आ रहा है, जो दुकानदार है उनके ऊपर आ रहा है। ये फार्म जो मैं आपको दिखा रही हूँ थाने के अंबरनाथ का फार्म है। थाने में सबसे पहला केस Maharashtra के bird flu का आया था, जिसके बाद लगातार परभणी, नासिक और जो अलग-अलग जिले हैं वहां पर केसेस बढ़ते गए। अब ऐसे में सरकार bird flu को लेकर क्या कुछ योजनाएं बनाती है और किस तरह दुकानदारों को जो है थोड़ी राहत मिलेगी, ये देखना होगा। कैमरा पर्सन सागर शिर्के के साथ नम्रता दुबे, IndiaTV मुंबई।